हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I hope अच्छे से होगे। तो आज है संडे और आपका संडे कैसा रहा मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। आप सबका मेरे चैनल पे ढेर सारा स्वागत है और अभी बज रहे थे कुछ सिक्स थर्टी। आज आप देख सकते हैं कि पाँच बजे की तरह अंधेरा हो रहा है, ऐसा फील हो रहा है मानो अभी पाँच ही बज रहा। तो ये है क्लिप उस टाइम का जब पतिदेव जा चुके थे और उसके बाद मेरा स्नान वगैरह कर मैं यहाँ पर पूजा कर रही थी।
के
तो मैंने सोचा आज फिर से आपके साथ पूजा वाला क्लिप्स भी शेयर करती हूँ। तो यहाँ पर अभी मैं कर लूंगी पूजा और उसके बाद करूंगी ब्रेकफास्ट। पूजा के क्लिप शेयर करने का मेन रीज़न ये है कि जिस भी वीडियो में इसको ऐड करती हूँ उसको आप बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं।
और
मुझे बहुत सारे लोगों ने इंस्टा पे मैसेज भी किया कि इतना सुबह सुबह आप पूजा करती हैं, बहुत अच्छा फील होता होगा। तो हाँ, बहुत अच्छा फील होता है, बट एक चीज़ सिर्फ ऑपोजिट होता है कि मैं पूजा करने के बाद उल्टा फिर वॉक करने के लिए जाती हूँ, जो कभी-कभी मुझे अजीब लगता है, पर मैं इसको कभी-कभी रिवर्स भी कर लेती हूँ।
नहाने के
तुरंत बाद मुझे पूजा करनी होती है और जैसे मैं नहाती हूँ तो मेरी आदत है मुझे भूख लग जाती है, तो फिर मेरा वॉक करना वहाँ पे मिस हो जाता है। तो इसका बस एक ही साइड इफेक्ट है, बाकी तो सारे के सारे अच्छे इफेक्ट। कल रात को मैंने पतिदेव का ड्रेस यहाँ पर आयरन नहीं किया था तो मैं उसको कर लूँगी जब तक मैं आटा लगा कर रख आई थी ताकि वो सॉफ्ट हो जाए। तो आटा मेरा सॉफ्ट हो चुका है और आज के टिफ़िन में थे बनाना के कबाब्स, उसके बाद थी, आप इसको टिक्की भी बोल सकते हैं, उसके बाद थे प्याज के पराठे और दही। तो ये एक बहुत नॉर्मल सा, बहुत ही सिंपल सा और इंडियन टेस्ट बड्स के लिए बहुत टेस्टी लगने वाला ब्रेकफास्ट है।
ये बनाना टिक्की या फिर कबाब्स
एज अ स्टार्टर भी आप सर्व कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो चलिए मैं इनकी फटाफट वाली recipe आपको बता देती हूँ। तो आप बनाना को बॉईल कर लीजिए, थोड़ा सा हल्दी और नमक डाल दीजिए। बॉईल करने के बाद उसको पूरा मैश करके मिर्ची, प्याज सब डालकर, सारे मसाले डालकर और जीरा और हींग भी डाल लीजिएगा और उसको अच्छे से मैश करके थोड़ा सा बाइंडिंग के लिए बेसन यूज़ कर लीजिए। और बस इसको आप थोड़ा गरम तेल में, तेज गरम तेल में पहले डालिए, फिर स्लो फ्लेम पे उसको मीडियम स्लो ऐसा करके सेक लीजिए और आपके कबाब्स रेडी हैं। तो इसको मैंने इमली की चटनी के साथ रखा था और दही में थोड़ा सा चाट मसाला यूज़ किया था और प्याज के पराठे। तो ये था मेरा आज का टिफ़िन। और अभी मैं बना ली हूँ पतिदेव के लिए चाय, तो उनको देकर आती हूँ। लास्ट वीडियो में मैं किसी चीज़ को पील करने के लिए बोलना भूल गई थी, तो इस बार बोल देती हूँ, अदरवाइज़ मुझे कुछ कमेंट्स आए थे बिना पील करे करना है, नहीं नहीं बनाना को पील कर लीजिएगा। ये देखो पतिदेव चले गए हैं। जब मेरी चाय बन रही थी ना तभी मैंने दूध को भी गर्म होने रख दिया था ताकि दूध गर्म हो जाए तो मैं उसमें दही जमा दूंगी, ताकि दोपहर तक वो अच्छा रेडी हो जाएगा, ताज़ा ताज़ा दही। तो ये मैं थोड़ी देर आराम करने गई थी, फिर मुझे अचानक से याद आया कि अरे मुझे तो चिया सीड्स वाला पानी पीना था, तो मैं यहाँ किचन में आ गई हूँ वापस।
और पता है इसको एक सांस में पीती हूँ, क्योंकि अगर इसका एक बार टेस्ट आपके मुंह में आ गया ना तो आप फिर नहीं पी सकते हैं, बहुत अजीब सा टेस्ट है। ये देखो जो पूजा की क्लिप दिखा दी ना उसके बाद के क्लिप्स हैं ये। तो पूजा कर लिया है, अभी हम करेंगे ब्रेकफास्ट। तो मैंने बनाया था अपने लिए ये प्याज का पराठा और आज इसको कट कर रही थी because अभी पता है ये ना एक रिमाइंडर है, मैं मम्मी को याद कर रही थी तो मुझे याद आया कि कभी-कभी मम्मी जब कोई बाहर से आता था तो ऐसे पराठा को बना के फिर उसको इस तरह से कट करके सर्व करते थे अच्छा रिप्रेजेंटेशन के लिए। तो आज मैंने सोचा वैसे ही करती हूँ।
अभी हम जल्दी से कर लेते हैं ब्रेकफास्ट और उसके बाद आने वाले हैं मेरे बैक टू बैक क्लाइंट।
तो ब्रेकफास्ट के साथ ही मैं यहाँ पर अपने ब्लॉग को समाप्त करती हूँ because ये वीडियो फिर काफ़ी लंबा हो जाएगा, because दिन काफ़ी लंबा था और इसका पार्ट टू जल्दी ही आने वाला है। तो आपको वो वीडियो भी देखना है, उसको भी इंजॉय कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much.